नमस्कार मैं कशीश आप देखने नेक्स नाइन स्प्रिच्वल घर की सतारक्त मक्ता उर्जा की प्रवा के लिए लोग तरह तरह की पौधे लगाते हैं लेकिन एक पौधा ऐसा भी है जो लगबख सभी घरों में देखने को मिलता है कहते हैं कि पौधा लगाने से घर में सु मनिप्लांट की अपने घरों में सभी मनिपलांट लगा लेते लेकिन इसे लगाने का सही तरीका नहीं पता होता है, किसी भी दिशा में इस प्लांट कुरक देते हैं जिस वज़़ा से उन्हें नुक्सान छीलना पड़त Là ने कि जैर में खूष्यों का आगमन होता है और यदि आप मनी प्लांट लगाने की सोच रहे हैं या पहले से ही लगाया हुआ है तो इन बातों पर अवश्य ध्यान दे मनी प्लांट को कभी इशान कौन यानि उत्तरपूर दिशा में नहीं रखना चाहिए यह दिशा इस पौदे के लिए नकारात्मक माने जाती है यदि आप इस दिशा में मनी प्लांट लगाएंगे तो आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है भले इतना ही नहीं यह आपके स्वास्ते और रिष्टों पर भी नकारात्मक प्रभाब डालेगा कभी भी मनी प्लांट के बेलों को जमीन या फर्ष पर फेराकर नहीं रखना चाहिए ऐसा करने से आपको कई प्रकार के नुपसान छेनने पर ठकते हैं साथी घर के बाहर मनी प्लांट लगाने के बजाई से घर के अंदर लगाए इसे किसी गमले या बोतल में लगाए मनी प्लांट के पत्ते हमेशा ताजा और अच्छे होने चाहिए कभी भी मुर्जाय और सूखे मनी प्लांट को घर में नहीं लगाना चाहिए मुर्जाए और सुके पत्ते अश्युप माने जाते हैं प्रती दिन इसमें पानी देना चाहिए यदि पत्ते मुर्जा गए है या सफेद हो गए तो उन्हें काट देना चाहिए घर में मनी प्लांट लगाने से धन आगवन में बड़ोतरी होती है यह से धन में वृद्धी नहीं बलकि रिष्टों में भी मिठास लाता है यदि आपके दामपत्य जीवन में तनाव चल रहा है तो आप मनी प्लांट के पौधे को पुर पश्चिम दिशा में लगाए इससे दामपत्य जीवन खुशाल बना रहता है घर में मनी प्लांट को आगने कों यानि दक्षेन पूर दिशा में लगाना शुभ माना जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि दिशा के देव्ता गणेश जी को कहाच गया है इसलिए यदि आप इस दिशा में मनी प्लांट लगाते है तो घर में सुब्सम्रृध्य बनि रहती है श्याय करना बिल्कु नाब